हमारी जान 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 है, हम बचेंगे नहीं पुलिस भी मुक्तार अंसारी का कुछ नहीं बिगड़ पाती थी, तो आप सोचिए आम आदमी का क्या होता हुगा लेकिन आज हम आपको मुक्तार अंसारी की मौत पर एक ऐसे पुलिस अधिकारी का बयान सुनवाएंगे जिसने इस खुंखार डौन को खुले आम चुनोती दी थी मुक्तार अंसारी को सजा दिलवाने के लिए ये पुलिस अधिकारी उस समय की मुलायम सिंग यादव सरकार से भी भिड़ गया था लेकिन उसके बाद इस पुलिस अधिकारी को खुन के आशू रुलाए गए मगर सीयम योगी जब सत्ता में आए तो उन्होंने इस पुलिस अधिकारी की जिंदगी ही पलट कर रख दी जिस अधिकारी की हम बात कर रहे हैं वो शैलेंद्र कुमार सिंग है शैलेंद्र कुमार सिंग ने 2004 में मुखतार अंसारी के खिलाफ पोटा यानी प्रिवेंशन ओफ टेरिरिजम एक्ट लगाया था शैलेंद्र कुमार सिंग को पता चला था कि भाजपा विधायक कृष्णानंद राय की हत्या में मुखतार अंसारी ने लाइट मशीन गन खरी दी थी ऐस समय की राज्य सरकार शैलेंद्र सिंग के इस कदम से नाराज हो गई और उन पर पोटा वापिस लेने का दबाओ बनाया गया शैलेंद्र कुमार सिंग ने जुकने से इंकार कर दिया और यूपी पुलिस से इस्तिफ़ा दे दिया लेकिन इसके बाद शैलिंद्र कुमार सिंग का हरैस्मेंट शुरू हो गया, उनके खिलाफ ही कुछ मामलों में F.I.R दर्ज करवा दी गई, शैलिंद्र कुमार सिंग को उनके साथ ही जेल ले गए, लेकिन सीम योगी ने शैलिंद्र सिंग के खिलाफ दर्ज मामले वापस ले किये और मुक्तार अंसारी का जो भैका सामराज था चरम पे था, और सरकार द्वारा जब समर्थन ऐसे माफियां को हो जाए तो आप समझ सकते हैं, मैंने अभी आप ते कहा कि खुली जीप में माउख दंगों में घूमता था जहां कर्फियू लगा है, किसी की हिमत नहीं कुछ बोल दे, कारवाई के तो छोड़ दीजिए, और उस समय मैंने लाइट मचीन गन रिकवर की, आज तक उत्तर प्रदेश में किवल एक ही रिकवरी है, ने उसके पहले कभी हुई, ने बीस साल हो गया, अब तक हुई है, और उस पे पोटा भी लगा है, क्योंकि पोटा प्रेशर बनाया है, जब कोई नहीं सुना तो आई जी जोन जो थे उनका ट्रांसपर, डी आई जी रेंज का ट्रांसपर, स्टी एफ हमारे थे उनका ट्रांसपर, और अंत में ऐसा माहल बनाया गया कि मुझे भी रिजाइन करना पड़ा पंद्रह दिन बाद ही, लेकिन मैं ने रिजिगनेशन में लिखा, और जनता के सामने इस चीज को रखा, आप लोग के माध्यम से, कि देखी, जनता पॉलिटिकल सिस्टम में आप ही ने चुना है इस सरकार को, और किस तरह की यह सरकारें चल नहीं हैं, कि जो माफियां के निर्देश पर काम कर रही हैं, हम लो स्थिति बहुत ही खतरनाक थी, दिरे दिरे इस पर लगाम लगा है, नियाले में अब ने आने लगे हैं, जो कभी नहीं आते थे, दशकों तक दो दो दशक तक नहीं आये, अब आ रहे हैं, तिन तिन दशक के बाद, स्थिति बदली है, और उसका नतीजा आप लोग देख कि अपरात्मा कुछ भी हो रहा है, नहीं सौभाविक है, अगर साशन पर साशन हम तो किसी सपोर्ट की भी उमीद नहीं करते थे, हम तो अपने दम पर किया, मैंने अपनी टीम के साथ, तो हमको सपोर्ट की जरूवत नहीं है, हमको तो हम ड्यूटी है, मेरी हम को यह महर्मा में दिया जायता है, मुझे सपोर्ट की कोई जरूवत नहीं, सपोर्ट तो सिस्टम बना हुआ है, कि हमको फोर्स दे रखा है, हमको आप समिशन दे रखा है, तो हम तो अपना ड्यूटी अगर खाली निभाद है, इमानदारी से, तो जनता को अपने अपराहत मिल जाए, का जावत है कि पुलिस अगर चाहले तो पत्ता नहीं खड़क सकता, यह हकीकत है, मैंने एजर डिप्टीस पी बहुत चोटा पत था, बड़ा पत नहीं था, लेकिन जहां भी रहता था, तीन से चार थाना चेतर, जो भी मेरे अंडर्मेर है, उसमें किसी की हिम्मत नहीं है, दवा नहीं बना रहे होता है, तो मैं इतनी अच्छी नौकरी क्यों छोड़ता है, जब मुझे लगा कि मैं कुछ नहीं कर सकता इन लोगों के सामने, तो कम से कम बाहर आके जनता को तो बताओ कि हो क्या रहा है, शायद अगर हम नौकरी में रहे होते, तो यह पक्ष कोई द अच्छी काम नहीं कर सकता है, तो मैं बाहर आके इस चीज को रखा, जान जोखिम पर अपने डाला, परिवार के जान जोखिम में डाला, सभाविक है कि अच्छी नौकरी के बाद हम कहीं अगर नौकरी पर आइविट भी जोईन करने तो इनके कॉल चले जाते थे थे कि इन पड़ता है, ओपर वाले के हाँ देर है, अंधेर नहीं है, बीस साल का समय लगा, लेकिन वो अपनी मौत मरा डर, जो डर दूसरों पर कायम किया था, वो डर उस पर हावी हो गया, और अंत में हाट अटेक से उसकी मृत्तिव हुए है.